तो चलो गाइस, आज बनाएंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी मसाला मटरी जो बिल्कुल यूनिक स्टाइल में मैंने बनाई है, जिसके लिए मैंने एक कप यहाँ पर मैदा ले लिया है, आधा कप सूजी ले ली है, एक कप मैंने गेहूं का आटा ले लिया है मोटा पिसा हुआ, आप नॉर्मली रोटी वाला आटा ले सकते हैं। इसके अंदर डाल देंगे वन टीस्पून जीरा, हाफ टी स्पून हम इसके अंदर डालेंगे chilli flakes, half teaspoon oregano और वन फोर टी स्पून हींग, वन फोर टी स्पून नहीं मतलब हाँ हाफ टी स्पून डालेंगे इसमें काली मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी और वन फोर टी स्पून इसके अंदर डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, थोड़ी सी वन फोर टी स्पून हम लेंगे अजवाइन, जिसको हम अपने हाथों की सहायता से क्रश करके इसके अंदर डालेंगे, क्योंकि ऐसे इसमें जो टेस्ट है अजवाइन का बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने चार टीस्पून जो नॉर्मल वाला ऑयल आता है ना, रिफाइंड ऑयल, वो आप देसी घी भी डाल सकते हैं, मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है। तो यहाँ पर इसका मोइन लगा लेंगे, इसको अच्छी तरीके से सारे मिश्रण को एक साथ इकसार कर देंगे, जब जब तक ये सारा मिश्रण बिल्कुल इकसार नहीं हो जाता है और सारे मसाले अच्छे से नहीं मिल जाते हैं। तो एक हाथ से नहीं मिला पा रही थी, सोचा दोनों हाथों से मिला लेते हैं। तो दोनों हाथों से इन सारे मिश्रण को हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो यहाँ पर मैं सारे मिश्रण को इकसार कर लूँगी। उसके बाद मैं इसके इसके अंदर गुनगुना पानी डाल डाल के इसका हम बिल्कुल टाइट सा डो बना लेंगे, ताकि हमारा जो मटरी है वो बिल्कुल भी तेल ना पिए और बहुत टेस्टी बन के तैयार हो। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा वाटर ले लिया है, थोड़ा सा मैं थोड़ा थोड़ा डालकर इसके अंदर मैं इसका आटा लगाऊंगी, क्योंकि अगर आप एक एक साथ डाल दोगे तो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा।
और आटा
आटा पतला होने के बाद अगर आप दोबारा आटा डालते हो तो फिर वो कहीं पर मसाला होगा और कहीं पर नहीं होगा, तो ये मिस्टेक हो जाएगी। तो ये मिस्टेक बिल्कुल ना करें, थोड़ा थोड़ा पानी इसके अंदर डालें, चार चार पाँच पाँच चम्मच करके इस तरीके से जैसे मैं डाल रही हूँ। तो इससे क्या होगा, आटे का डो बिल्कुल सही बनकर तैयार होगा और आपसे मिस्टेक भी नहीं होगी। तो यहाँ पर देखो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसका डो बना लेंगे। तो आप देख ही रहे होगे मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर ही इसका बिल्कुल डो लगा लिया है। अब कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा ऑयल इसके अंदर हाथों पे लगा करके अब इसका इस तरीके से सब इकट्ठा कर लेना है और अच्छे से इसको मैश करते हुए हम इसका डो बना करके रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए, साइड साइड होने के लिए, मतलब सेट होने के लिए साइड में रख देंगे इसको। तो यहाँ पर देखो बिल्कुल मैंने एकदम टाइट सा डो बना करके तैयार कर लिया है। तो इसको अब साइड कर देते हैं और चलते हैं, आ, मतलब पंद्रह मिनट बाद आते हैं अब हम। तो पंद्रह मिनट बाद हमने एक चकला ले लिया है जिस पे हमने पूरे डो के आटे को रख दिया है, जितना भी हमने मला था। इसको हम बीच से कट कर देंगे क्योंकि ये काफ़ी बड़ा है, तो इसलिए हमने इसको बीच से कट कर दिया है। देखो कितना ज़्यादा अच्छा सा हमारा डो बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट। तो यहाँ पर मैंने इसको ले लिया है। अब एक पोर्शन को हम साइड में रख देंगे ढक करके कपड़े से, और इसके हम एक लोई बना लेंगे, जैसे हम रोटी की लोई बनाते हैं उस तरीके से ही। थोड़ा सा मैंने ऑयल लगा लिया है हाथों पे ताकि ये जो बिल्कुल नहीं चिपके, बेलन पे थोड़ा सा लगा लिया है। अब इसको अच्छी तरीके से हम बेल लेंगे, मतलब ज़्यादा मोटा बिल्कुल नहीं बेलना है, हल्का पतला ही बेलना है, रोटी से थोड़ा मोटा बेलना है। तो इसी तरीके से मैं इसको बेल लूँगी अच्छे से। तो मैं इसको पूरे चकले पर बेल लूँगी, उसके बाद अगर मुझे कुछ एक्स्ट्रा लगेगा तो मैं चाकू से काट दूँगी। तो देखो मैंने अच्छे से इसको बेल दिया है, पर ये जो मैंने बेली है रोटी ये बिल्कुल बेल से चकले से बाहर जा रही थी तो मैंने सोचा चलो अब इसका डिज़ाइन बना देते हैं मतलब इसको चाकू से काट लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक चाकू लिया है, मैं इस तरीके से इसके कॉर्नर्स निकाल दूँगी एकदम कट करके, ताकि ये बिल्कुल गोल हो जाए। क्योंकि इतना बड़ा ढक्कन नहीं था मेरे पास, ना ही ऐसी प्लेट थी कोई जो नुकीली प्लेट हो जिससे ये कट जाए तो इसलिए मैंने सोचा चलो चाकू से ही काट लेते हैं। तो चाकू से मैंने अच्छे से इसकी साइड इसके कॉर्नर्स निकाल दिए हैं।
चलो इसके हमने सारे कॉर्नर्स को हटा दिया है इसमें से, अब हम इसको कट कर लेंगे। तो मैंने भी ये सोशल मीडिया पर देखा था तो मैंने सोचा चलो मैं भी इसको बना करके ट्राई करती हूँ, इसीलिए मैं ये लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। एक बार मैंने देखा, उसके बाद ट्राई किया, उसी के बाद मैंने वीडियो डाल रही हूँ। तो यहाँ पर क्या करना है, इस तरीके से इसमें कट लगा लेने हैं, काफ़ी पतले पतले तो थोड़ा ध्यान से लगाना, क्योंकि ये भी मैं इसको पिज़्ज़ा कटर से काट रही हूँ ना तो इसलिए थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो ही जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसको कट कर लिया है अच्छे से। अब मैं क्या करूँगी, अभी दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पर जो मेरे को मोटा लग रहा था उसको मैंने थोड़ा पतला कर दिया और यहाँ पर ये बिल्कुल अच्छे से बन के तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, दोनों उंगलियों की सहायता से इस तरीके से एक स्लाइस को इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम इसका स्नेल टाइप में मटरी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है ना ये, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप इस इस होली इसको बनाकर ज़रूर खाना और बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। जैसे देखने में लग रही है ना कितनी ज़्यादा क्यूट क्यूट सी लग रही हैं। तो इसी तरीके से देखो मैंने सारे बना करके तैयार करी थी। तो मैंने अभी आपको दो बना करके दिखा दिए, तो इसी तरीके से आप भी बनाना, बहुत ज़्यादा अच्छी बनकर तैयार होगी, बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेगी। अभी मैं बताऊँगी आपको कैसे तलनी है ये। तो यहाँ पर देखो मैंने सारे स्नेल मटरी को बना करके तैयार कर लिया है, मतलब स्नेल की तरह लग रही है ना, बिल्कुल कितनी ज़्यादा क्यूट लग रही है। तो चलो चलते हैं अब गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने ऑयल रख दिया था गर्म होने के लिए, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम है। एकदम से डालो आप तो एकदम से बबल्स जो है वो नहीं उठने चाहिए, तेल इतना गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पर देखो मैं सबको डाल दूँगी और कम से कम मुझे इसको 10 से 15 मिनट लगे थे इसको तलने में, क्योंकि मैंने बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको तला था ताकि जो हमारे स्नेल मटरी हैं बिल्कुल टेस्टी और अंदर से एकदम क्रंची बन के तैयार हों और कच्ची बिल्कुल ना रहें। ये मसाला मटरी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, आप लोग भी इसको बना करके ट्राई कर सकते हो। मैंने वैसे थोड़ी बनाई नहीं क्योंकि मैंने भी ट्राई किया था तो पर अच्छी बनकर तैयार हुई थी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई थी। आप भी इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी थी। और आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करती हूँ आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाने की। मैं पहले खुद ट्राई करती हूँ, उसके बाद ही आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ। तो यहाँ पर देखो मैं इसको अच्छी तरीके से सबको तल लूँगी इस तरीके से चलाते हुए। और मैंने सारे मटरियों को एक साथ डाल दिया था, बिल्कुल भी चिपकी नहीं है क्योंकि मैंने अच्छे से आटे को मला था और ना ही स्नेल टूटे हैं क्योंकि मैंने कुछ बातों का ध्यान रखा था जो मैंने अभी आपको पिछली बातों में बताया ही है। तो यहाँ पर देखो सारी मठरियाँ बन के तैयार हो गई हैं। अब इसको थोड़ा सा और पकाएंगे पाँच से सात मिनट के लिए, जब हल्की सी रेडिश हो जाएंगे तो हम इनको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखो ये अच्छे से पककर तैयार हो गई हैं। अब हम इसको निकाल लेते हैं। दस से पंद्रह मिनट लगे हैं मुझे इसको बनाने में। तो सारा तेल निकालने के बाद, ये सारे स्क्वीज़ करने के बाद हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो कितनी ज़्यादा टेस्टी हमारी स्नेल मटरी बनके तैयार हुई है। वैसे मैंने इसका नाम स्नेल मटरी रखा है, तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोग इसको क्या नाम देना चाहोगे। तो देखो कितनी ज़्यादा फोकी फोकी बन के तैयार हुई हैं, एकदम सॉफ्ट बन के तैयार हुई हैं। तो आप भी इसको बनाकर ज़रूर ट्राई करना। वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में आकर के ज़रूर बताना।